आज हम inflate brush का यूज़ करेंगे और देखेंगे inflate brush से हम किस तरह की स्कल्पटिंग कर सकते हैं। तो हमारे पास में एक मॉडल है जो कि ZBrush में आपको लाइट बॉक्स के अंदर अवेलेबल होगा। आप लाइट बॉक्स में क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको एक डेमो एनीम करके एक हेड मिलेगा। इस पर आप डबल क्लिक कर लोगे और लाइट बॉक्स को आप क्लिक करना तो आपका मॉडल आपकी स्क्रीन पर ऐसा दिखाई दे रहा है। तो हम इस मॉडल को भी देख सकते हैं, कुछ इस टाइप से है। अब इसमें अगर हमें inflate brush का यूज़ करना है तो हम क्या करेंगे और कैसे करेंगे वो समझते हैं। अभी आपका करंट ब्रश आपका स्टैंडर्ड ब्रश है, आपको कीबोर्ड से बी बटन को प्रेस करना है और आई बटन प्रेस करना है, बी फॉर ब्रश और I for inflate. तो आप देखोगे यहाँ पर एक inflate brush बना हुआ, इसका आइकन इस टाइप से आ रहा है। अगर आप एन प्रेस कर देते हो, ये इसका कोड है। अगर आप एन प्रेस करते हो या फिर इसके ऊपर क्लिक करते हो तो ये ब्रश आपका लोड हो जाएगा। तो हम एन प्रेस करते हैं, का जो inflate brush है वो आपका करंट ब्रश बन गया है। अब हम स्ट्रोक अगर करते हैं स्कल्पटिंग के थ्रू तो आपका इन्फ्लेशन एक्टिवेट हो जाएगा। तो देखिए जैसे इसकी ये ईयर सॉरी आई आ रही है, इस आई में अगर हम ऐसा चलाते हैं तो ये क्या करेगा, ये उस एरिया को एकदम स्फेरिकल शेप में बाहर निकाल रहा है, राइट। ये इन्फ्लेट कर रहा है एक्चुअली में, उस एरिया को Expand कर रहा है एज ए स्फेरिकल शेप में। देखिए यहाँ स्फेरिकल शेप लगी हुई है, तो क्योंकि इसका स्फेरिकल शेप है इसलिए स्फेरिकल शेप में ये Expand कर रहा है। अगर आप और चलाते हैं तो ये और यहाँ पर इस शेप को बाहर निकाल रहा है। ठीक है, हम अंडू कर लेते हैं ऊपर से इसकी हिस्ट्री में जा करके। इसके आई को तो हमें Expand नहीं करना था, बाहर इन्फ्लेट नहीं करना था, पर नोज़ को करना था, इस नोज़ को। तो जिस एरिया को हमें इन्फ्लेट करना है हम उस एरिया पे आएंगे और इसको इन्फ्लेट करेंगे। ये देखिए इसकी नोज़ थोड़ा सा स्फेरिकल शेप में आ गई, पहले से ज़्यादा अच्छी आ गई। और अभी आपको और करना है, जैसे कार्टूनी कैरेक्टर में होते हैं नोज़ थोड़ी सी ज़्यादा, तो आप देखिए ये पूरी की पूरी नोज़ स्फेरिकल शेप में Expand हो गई है बाहर की तरफ। इसी को कहते हैं इन्फ्लेट करना। तो जो एरिया इन्फ्लेशन का होगा हम उस एरिया को इन्फ्लेट करेंगे। लेट्स कि इसका जो आई, इसका जो हेड है, लाइक कि ये जो हेड है ये थोड़ा सा बाहर इन्फ्लेट होना चाहिए। तो आप ब्रश का साइज एस प्रेस करके ऑन स्क्रीन ही छोटा बड़ा कर सकते हैं। हमने ब्रश का साइज बड़ा किया और देखिए इन्फ्लेट कर दिया, तो इसका हेड जो है थोड़ा सा बाहर की साइड में थोड़ा सा और इन्फ्लेट करते हैं। साइड से अगर थोड़ा सा इन्फ्लेट करना है तो आप ऐसा कर सकते हैं। पीछे का हेड है, अगर आपको लगता है कि ये पूरा इन्फ्लेट होना चाहिए तो हम यहाँ पर सिमेट्री टूल को ऑफ कर देते हैं, एक्स क्लिक करके एक्स बटन को प्रेस करेंगे। अब आपका सिंगल ये स्ट्रोक इन्फ्लेट करेगा। देखिए एक साइड में ही कर रहा है। तो अगर आपको ब्रश का साइज़ बड़ा करना है, अब इन्फ्लेट कराएंगे तो ये पूरा जितना इस रेडियस के अंदर आ रहा है ये पूरा का पूरा हेड इसका इन्फ्लेट हो जाएगा। आपको इस साइड में नीचे इन्फ्लेट कराना है तो थोड़ा इस साइड में आप क्लिक कर सकते हो, यहाँ पर इन्फ्लेशन आपको मिल जाएगा। आई पर फिर से आ सकते हैं, साइज छोटा करते हैं, पर हमको दोनों साइड में चाहिए इसलिए सिमेट्री चाहिए। एक्स बटन को प्रेस कर सकते हैं, तो आल्ट बटन को प्रेस कर लेना। आल्ट बटन से क्या होगा, ये Deflate करेगा। ये देखिए हमको यहाँ पर ऐसा गड्ढा बनाना था आई के लिए, तो आपने ऑल्ट बटन के साथ में इसको Deflate कर लिया। तो इन्फ्लेट आप फ्रीली चलाएंगे इन्फ्लेट होगा, ऑल्ट बटन के साथ अगर इसको चलाएंगे तो ये Deflate होगा। तो आपने Deflate कर दिया, यहाँ पर आई बॉल लगेंगी तो आई बॉल को आप यहाँ सब टूल से जा करके अपेंड करा सकते हैं, अपेंड। और क्या अपेंड कराना है, ये स्फेयर को, ये स्फेयर आ चुका है। ऑल्ट के साथ इस पर या फिर लेयर पर क्लिक कर सकते हैं और इसको थोड़ा सा छोटा करना है स्केल करके, आप स्केल पे क्लिक करेंगे, यहाँ से आप स्केल कर सकते हो। मूव टूल से इसको थोड़ा सा बाहर ला सकते हैं। आई बॉल काफ़ी बड़ी आ रही है तो इसको थोड़ा सा स्केल डाउन कर सकते हैं। फ्रंट से देखते हैं, अभी भी साइज़ आई बॉल का काफ़ी बड़ा आ रहा है और इसको मूव करके साइड में लगा सकते हैं। तो इस तरह से हमने इसके आई बॉल को स्पेस पहले बनाया Deflate ब्रश करके। अभी साइज़ बड़ा आ रहा है आई बॉल का, थोड़ा सा और छोटा करना होगा। आई थिंक इतना सफिशियंट होगा। आप यहाँ से ड्रॉ पे फिर से क्लिक कर सकते हैं। आप यहाँ पर एक काम और कर सकते हैं, सेम हमें आई इधर चाहिए होगा तो आप जी प्लगइन में जा कर के यहाँ पर सब टूल मास्टर में जाना है और यहाँ एक मिरर का ऑप्शन मिलेगा। एक्स मिरर ऑलरेडी ऑन है, आपको ओके कर देना है। ये सब टूल मास्टर पे एक क्लास हम आगे के लिए रखेंगे, फिलहाल में अभी हमें कॉपी करनी थी, हमने यहाँ पर कॉपी करके लगा दिया। तो आपने किस तरह से यहाँ पर आई बॉल को, आई बॉल के लिए पहले स्पेस बनाया inflate brush के थ्रू और फिर उनको फिट कर दिया। आप यहाँ पर थोड़ा सा काम और कर सकते हैं, इसकी चिन थोड़ी सी पॉइंटेड हो रही है तो आप यहाँ पर भी काम कर सकते हैं इसके चिन के ऊपर। तो हमने ऑल्ट के साथ में इस इस मॉडल के ऊपर क्लिक किया ताकि वो मॉडल, वो लेयर सिलेक्ट हो जाए। अब हम inflate brush यहाँ पर चलाते हैं। ये देखिए थोड़ा सा inflate brush चलाया और ये इसकी चिन जो है थोड़ी सी अच्छी हो गई। ये थोड़ा सा बाहर निकाल सकते हैं और साइज़ छोटा करेंगे, ऑल्ट के साथ में ये एरिया अंदर रखना है थोड़ा सा, तो हल्का से हल्के से यहाँ पर ऐसे कर सकते हैं। तो इसका शेप देखिए काफ़ी चेंज हो गया है। अभी आप इसकी इंटेंसिटी के साथ भी खेल सकते हैं। इंटेंसिटी को अगर फुल करेंगे तो इसका मतलब ये है कि आप जो इन्फ्लेट कर रहे हैं बहुत ही पावर के साथ, देखिए एक ही क्लिक में ये इतना इन्फ्लेट हो गया। तो इतना तो नहीं करना, तो आपको जितनी रिक्वायरमेंट उतनी करिए, जितनी पावर देनी है इंटेंसिटी से दे सकते हैं। अब देखिए इन्फ्लेट ज़्यादा नहीं हो रहा है, थोड़ा थोड़ा सा हो रहा है। तो चीक्स भी आपको निकालने होंगे यहाँ पर इसके, तो ब्रश का साइज एस प्रेस करके थोड़ा सा बड़ा, चीक्स की एरिया में हम थोड़ा सा inflate brush को क्लिक करेंगे। अब जब आप inflate brush चला रहे होगे तो इस तरह से हार्डनेस भी आपको दिखनी पड़ सकती है। तो हम क्या करेंगे, शिफ्ट बटन प्रेस करके कभी भी इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो वो जो इन्फ्लेट एरिया है वो स्मूथ होगा। ये देखिए हम हल्का हल्का सा चला रहे हैं, वो एरिया स्मूथ कर रहा है। तो कभी भी आपको ऐसा लगता है कि वहाँ पर आपको स्मूथनेस देनी है तो साइज़ थोड़ा सा छोटा कर लेंगे ब्रश का और यहाँ पर भी स्मूथ हल्का हल्का सा आप कर सकते हैं ताकि ये मर्ज हो जाए।
एक और मॉडल हमारे सामने है, इस पर इन्फ्लेशन का यूज़ करेंगे। इसमें बड़ा लो पॉली यहाँ पर दिखाई दे रहा है। हम कंट्रोल डी प्रेस करेंगे, पहले इसकी पॉली को बढ़ाएंगे, मेसेस को बढ़ाएंगे। ये देखिए, अब हमें लगता है कि इसके हिप्स पे काम करना है या बैक पोर्शन को थोड़ा सा बाहर की तरफ लेके आना है या इसके चीज चीक्स को थोड़ा सा बाहर करना है या चेस्ट को, तो आप inflate brush का यहाँ पर यूज़ करिए। चलते हैं यहाँ पर चेस्ट के ऊपर, हम चेस्ट को हाईलाइट करते हैं और एक्स बटन प्रेस कर देना ताकि दोनों साइड में बराबर चले, सिमेट्री ऑन करने के लिए। साइज बड़ा करते हैं, यहाँ पर inflate brush ऑन है हमारा। अगर हम यहाँ पर अभी चलाते हैं तो यहाँ पर देखिए ये बहुत पावर के साथ ये बाहर लेके आ रहा है हमारी मेज़ को। हम इंटेंसिटी को थोड़ा सा कम करते हैं और फिर यहाँ पर चलाते हैं हल्का हल्का सा। ये देखिए, ये इसकी चेस्ट को इसने बाहर की तरफ निकाल दिया है। साइज़ थोड़ा सा छोटा करेंगे, साइज़ बार बार आपको एडजस्ट करनी है और इंटेंसिटी बार बार आपको एडजस्ट करनी है। तो इसकी चेस्ट को देखिए थोड़ा सा हमने बाहर कर लिया है इस टाइप से। पीछे हिप्स में काम कर सकते हैं या ये बैक अगर आपको थोड़े से और निकालने हैं तो साइज़ बड़ा, हल्के से बैक पे आप और काम कर सकते हो। ये, ये यहाँ पर इसकी मसल बॉडी थोड़ी सी और दिखानी है आपको इस टाइप से। थोड़े से यहाँ पर इसके बैक साइड में इसके इसके बम्प को बाहर करना है तो साइज़ बड़ा करेंगे, सिमेट्री ऑन है, हल्का सा देखिए यहाँ पर हम क्लिक करते हैं, इसका ये बैक साइड का बम्प भी काफ़ी बाहर आ गया है। ठीक है, तो इस तरीके से आप अपने मॉडल में आप इसका यूज़ कर सकते हो। पीछे ही देखिए ये हड्डी थोड़ी सी बाहर होती है, हम थोड़ा सा इस एरिया को भी बाहर लाएंगे क्योंकि मसल बॉडी है। शिफ्ट के साथ में थोड़ा सा चला के इसको मर्ज कर सकते हैं। अगर इसके चिक्स में काम करना है आपको, इसके चिक्स दबे हुए हैं, लेट्स की उठाना है या लिप्स उठाने हैं, ब्रश का साइज़ थोड़ा सा छोटा करेंगे, चिक्स पे जा कर के थोड़ा सा काम कर सकते हैं इस टाइप से। ये चिन थोड़ी सी बाहर लानी है, ये देखिए। तो इस तरह से आप अपने मॉडल पे बहुत ही अच्छे से काम कर सकते हो। ये थोड़े से ये भी हमें जो जॉ वाला जो एरिया है इसको भी हल्का सा बाहर करके स्मूथ कर दिया। ये इसकी नोज़ है थोड़ी सी चपटी सी लग रही है, हम इसको फुला सकते हैं inflate brush से कुछ इस टाइप से। तो इस तरह से आपने काम किया inflate brush पर और देखा कि किस तरह से हम वहाँ पर modelling में इसका यूज़ करके काफ़ी अच्छा आउटपुट निकाल सकते हैं। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और जो भी कमेंट में आप लिखना वो वीडियो आपको अवेलेबल हो जाएगी। Thank you.